नमस्कार दोस्तों, आज थोड़ा मैथ्स लेके आया हूँ, अकाउंटिंग के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊँगा एंड वो आपकी इन्वेस्टमेंट जर्नी, नौकरी की जर्नी, डिसीजन मेकिंग की जर्नी में थोड़ी मदद करेगी। आज बात करेंगे गाड़ी की एक्विजिशन कॉस्ट की। अगर आप एक गाड़ी खरीदते हैं तो उसका थोड़ा मैथ देखेंगे। लेट से आप ख़रीदते हैं एक कार एक्स you five hundred के इक्विवेलेंट गाड़ी को ख़रीदते हैं, जिसका ऑन रोड प्राइस कैलकुलेशन से के लिए लेते हैं हम ट्वेंटी लाख रुपीस की आपको खर्चा करना पड़ता है उस गाड़ी को लेने के लिए। ऑन रोड प्राइस की बात कर रहा हूँ मैं आपकी। तो 20 लाख रुपए आपको गाड़ी लेने में लगे, तो क्या ये गाड़ी 20 लाख में आई? इस पे चर्चा करते हैं। तो अगर आपने 20 लाख अपने बैंक से निकाले और वो गाड़ी खरीदी, तो ये 20 लाख रुपए देने के लिए आपको कमाने पड़ेंगे 28 लाख, क्योंकि वो 8 लाख टैक्स कट जाएगा आपका। 28 लाख आप कमाएंगे किसी सोर्स से तो 8 लाख उसको टैक्स देंगे गवर्नमेंट को, तो वो 20 बचेगा जिससे आप वो गाड़ी खरीदेंगे। तो ये 28 लाख की फ़िगर एक को याद रखना। अब आप ये गाड़ी 5 साल चलाते हैं 20,000 किलोमीटर साल के हिसाब से, तो 1 लाख किलोमीटर जो आप गाड़ी चलाते हैं आपको ये एवरेज देती है 15 किलोमीटर की। फ्यूल की कॉस्ट इसकी पड़ेगी आपको six lakh sixty six thousand rupees के करीब, मोटा मोटा जो रेट का अंदाज़ा है। अब उस six lakh sixty six thousand में भी जो बेस प्राइस है बिना टैक्स के, जो पेट्रोल की एक्चुअल कीमत है वो 2.5 लाख रुपए से भी कम है, तो वहाँ भी आपके टैक्सेस जा रहे हैं। अब वो six lakh sixty six thousand का जब आपको पेट्रोल ख़रीदना है उसके लिए फिर आपको 10 लाख रुपए ही कमाने पड़ेंगे, क्योंकि वो 10 लाख जो कमाओगे उस पर भी टैक्स दोगे आप, तब वो आपका बचेगा उतना छः लाख साठ हज़ार, छः लाख छियासठ हज़ार, जिससे आप पेट्रोल डलाओगे। तो 28 प्लस 10 हो गया 38 लाख। तो ये 38 लाख रुपया आपको कमाना है एक गाड़ी को 1 लाख किलोमीटर चलाने के लिए, जिसका ऑन रोड प्राइस 20 लाख है। जिस गाड़ी का प्राइस ऑन रोड प्राइस 20 लाख है, उसकी रजिस्ट्रेशन कॉस्ट, जीएसटी, उसका पहला जो आपने इंश्योरेंस दिया और बाकी जो टैक्सेस, एक्साइज फैक्साइज जो हैं वो मिला लो, और जो कार मैन्युफैक्चरर भी पे कर रहा है गवर्नमेंट को, क्योंकि उसका भी प्रोडक्ट का एक साइज़ है, वो भी टैक्सेस दे रहा है, तो आपको तकरीबन 12 लाख रुपए की चीज़ मिल रही है। तो मोटा मोटा है वो 40 लाख कमाने हैं आपको 12 लाख की चीज़ को यूटिलाइज़ करने के लिए। ये एक कैलकुलेशन है, इसमें मैंने मेंटेनेंस कॉस्ट, आपकी इंश्योरेंस कॉस्ट जो होती हैं, भी टायर भी घिसेगा, बाकी चीज़ भी लगती हैं, आपको सब पता है, उनको आपको एडिशनल अलग काउंट करना है। तो फिगर हो सकता है 45-50 लाख टच कर जाए। एंड अगर उस चीज़ को मैं पाँच साल छः साल इन्वेस्ट कर देता उस पैसे को और ये गाड़ी नहीं खरीदता, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी अगर मैं इसमें डाल दूं तो मामला एक्चुअल में सत्तर अस्सी लाख रुपए टच कर सकता है। तो क्या आपने कभी ऐसे सोचा है कि ये सत्तर अस्सी लाख, मतलब मैं जीवन में एक काम कर लूँ कि मैं गाड़ी नहीं चलाऊँ और घर पे बैठ जाऊँ, <laughs> जैसे ऐसे बैठा हूँ, ठीक है, तो घर पे बैठ जाऊँ, तो क्या मैं घर में <laughs> बैठ के पाँच साल में एट्टी लाख का काम कर सकता हूँ मैं? ये कैलकुलेशन में कहीं आपको बहुत गड़बड़ लग रही है कि नहीं ये तो कुछ तुमने वो कर दिया, जैसे मदारी का खेल दिखा दिया, नहीं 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 चीटिंग होगी, ये तो यहाँ भाई साहब ये तो गड़बड़ है यहाँ पे, तो कमेंट सेक्शन में लिखो आप। ये मैंने किस लिए बताया आप लोगों को चक्षु खोलने के लिए, क्योंकि कई लोग अपने जीवन में पंद्रह से बीस साल की जो लाइफ होती है काम करने में, वो इस तरह की गाड़ियाँ दो तीन बार खरीद लेते हैं। ज़्यादा नहीं कह रहा, बीस पंद्रह बीस साल में दो तीन बार वो ऐसी वाली खरीद लेंगे और फिर कहेंगे यार पैसा बचा नहीं यार, मतलब मेहनत कर रहे हैं, और फिर वो चक्की पीसिंग है। Why I want to tell this accounting is I want to link it up with your naukri and chakki piecing. You are running on the treadmill. This such acquisitions make ensure that you keep running on that treadmill, you never get off. Because आपको ये देखना है, अगर आप दो सौ रुपये की मूवी भी देखते हैं, उसमें अपने टैक्सेस हैं ऑलरेडी दो सौ रुपये में साठ सत्तर रुपये होंगे उसमें, आपको पता है उसके टिकट में कितना टैक्स होता है, तो वो उसमें जो टैक्स है वो टैक्स हैं, लेकिन वो दो सौ रुपये का टिकट लेने के लिए भाइयों बहनों आपको तीन सौ रुपये कमाने पड़ते हैं। तो जब आप वहाँ मूवी देख रहे हैं ना, तो ये आपको पता होना चाहिए कि मेरे को तीन सौ कमाने हैं। ये मैं आपको ये नहीं कह रहा लाइफ जीनी बंद कर दो, मज़े करने बंद कर दो, गाड़ी मत खरीदो, कपड़े मत खरीदो, मोबाइल मत खरीदो, but know the actual cost. और यहीं से मेरा जुड़ा है जो मैं नौकरी से फिर कनेक्ट कर रहा हूँ कि बिजनेसमैन जो होता है, जिसकी अपनी कंपनी होती है, क्या उसको रूल रेगुलेशन अलग पड़ते हैं? क्या वो डेप्रिसिएशन ले सकता है? क्या वो इनपुट कॉस्ट ले सकता है? क्या वो ड्राइवर की तनख्वाह, पेट्रोल का खर्चा, उसकी अकाउंटिंग कैसे होती है? नौकरी वालों, आपने ये सोचा है? किसी स्कूल में सिखाया है? क्या आपका एम्प्लॉयर सिखाएगा? जहाँ कंपनी में आप काम करते हैं, वो जो गाड़ियाँ हैं वो किसके नाम पे हैं? आपकी गाड़ियाँ तो आपके नाम पे हैं। और अगर मैंने इसमें लोन की कॉस्ट और इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लिया, जो मैंने नहीं करा क्योंकि कई लोग कमेंटिंग में हो सकता है बहसबाजी में डलें, तो अगर लोन पे ली होती वो बीस लाख में भी बारह लाख रुपए कहीं लगाए होते और फिर ब्याज भी दे रहा होता मैं सात आठ नौ परसेंट, फिर क्या होता? उसमें कैलकुलेशन मेरी कहाँ जाती, कितने करोड़ तक जाती। Understanding money is very important. Show this video to kids.
वेरी इंपॉर्टेंट, जो 14-15 साल के भी हैं उनको भी ये वीडियो बच्चों को पकड़ के बोलो सुनो, वो बच्चों ने वैसे भी स्क्रीन टाइम तो करना ही है, उस पर भी वीडियो मेरा पेंडिंग है, ठीक है, तो वो मैं बताऊंगा आप लोगों को। लेकिन ये अकाउंटिंग का पक्का अपने ऊपर रखो, मोटा मोटा शायद आपको अंदाज़ा था, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि एक एसेट 20 लाख का सीमिंगली कि हाँ यार गाड़ी लेनी है, थोड़ी शो दिखानी है, चश्मे पहनने हैं अच्छे से, गाड़ी से उतरूंगा और वो लेना है, कितने की पड़ती है। और जब आप ये कैलकुलेशन करेंगे बिजनेसमैन वाले को कितनी पड़ती है, फिर आप देखेंगे कि आपको नौकरी करनी है या नहीं करनी है, करनी चाहिए, किसके लिए नौकरी कर रहे हो आप। तो वो नौकरी सीरीज़ का टॉपिक तो नहीं है ये, लेकिन अब मैंने नौकरी चीज़ को पकड़ा हुआ है और थोड़े अगले दिन मैं उस सारे टॉपिक पे जितना जूस निकल सकता है मैं निकालूंगा। वीडियो कैसे लगा आप लोग बताना। And every time next time when you purchase anything in your life, keep this formula in mind कि how much I will have to earn to actually get this. आप उसमें डिसीजन मेकिंग आपकी बहुत क्लियर हो जाएगी। Every time you buy something for 1000 rupees also, you would have to earn about 1480 rupees to afford that. कोई भी चीज़ हो, और उसमें अपने अलग टैक्सेस बहुत होते हैं। तो हम टैक्सेस जो नौकरी करने वाले हैं, हमें पैसा मिलता भी टैक्स कट के है, फिर हमें उससे जो हम चीज़ ख़रीदते हैं हम उस पर भी टैक्स देते हैं। किसी दिन जब आप ये कैलकुलेशन करेंगे ना तो आप बोलेंगे मैं काम किसके लिए कर रहा हूँ, गवर्नमेंट के लिए काम कर रहा हूँ, पब्लिक के लिए काम कर रहा हूँ, अपने लिए कर रहा हूँ, किसके लिए कर रहा हूँ। तो ये आपको ट्रेलर था, पसंद आया ये वाला तो आप बताइएगा। Thank you.